हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज की रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है vermeslli की। बहुत दिनों बाद मैं vermeslli बना रही हूँ, सोचा आपके साथ भी रेसिपी शेयर कर दूँ। तो यहाँ पे मैं सब्जी में प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च ली। इसमें आप कोई भी सब्जी, बीन्स, गाजर भी ले सकते हैं, कॉर्न भी ले सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा है। इसमें मूंगफली भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रोस्टेड, ड्राई रोस्टेड vermeslli को हल्का सा घी में फिर से रोस्ट करके यहाँ पानी में ऐड कर रही हूँ। इसमें ऑलरेडी घी है, इसमें हल्का सा नमक डाल के अच्छे से बॉईल करूँगी। इसको अलग बॉईल करना ज़रूरी होता है क्योंकि vermeslli बॉईल होने में ज़्यादा टाइम लगाता है, तो इसलिए इसको अलग से बॉईल करके मैं डालूँगी और मसाला को अलग तैयार करूँगी। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये मेरा तैयार हो चुका है। इसमें नमक डाला था, इसको छन्ना में छान करके इसको अलग कर रही हूँ। सारा पानी नीचे गिर गया। तो इस तरीके से ये अच्छे से बॉयल हो गया है, जैसे आप चाउमीन बनाते हैं ना, नूडल्स, उसी प्रकार से। अब फिर से यहाँ पे पैन को चढ़ा दिया, गर्म हुआ, इसमें घी डाला। घी डालने के बाद इसमें थोड़ा सा जीरा डाला और हरा मिर्च डाला। और यहाँ मैं ओरिजिनल जो तड़का है वो मैं भूल गई थी और यहाँ डाल दिया मैं प्याज। तो कैमरा लेते समय ना थोड़ा-थोड़ा कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाता है, तो कोई नहीं, मैं फिर से अभी बहुत देर नहीं हुई है, मैं फिर से इसमें तड़का लगा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैं फिर से यहाँ पे पैन अलग से चढ़ा रही हूँ। इसमें डाला है घी और इसके बाद इसमें डाल रही हूँ मैं लाल मिर्च और राई और उसके बाद इसमें चना दाल थोड़ा सा, थोड़ा सा उड़द दाल, और ये अच्छे से तड़क गया। उसके बाद से फिर से मैं उसको पैन में ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे कुछ भी गड़बड़ नहीं हुआ और बहुत ही टेस्टी बना है। तो इसलिए आप पहले भी डाल दे सकते हैं तो बहुत अच्छा, और यदि भूल गए तो इस तरीके से भी आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैं, मेरा प्याज जो अच्छे से भून गया, फिर शिमला मिर्च और टमाटर को ऐड कर दूँ। इसमें डाला है फिर से हम मैंने नमक, और अच्छे से टमाटर पक जाने के बाद इसमें मसाला डालूँगी। तो मसाले में मैं बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डाल रही हूँ, बस डाल रही हूँ हल्का सा हल्दी, नमक, हल्दी और इसमें मैजिक मसाला, जो ये मैजिक मसाला आता है ना, मैगी मैजिक मसाला, उसको एक पैकेट डालूँगी और इसमें मैं कुछ भी नहीं ऐड करूँगी। देखिए यहाँ मैजिक मसाला भी मैंने ऐड कर दिया और उसके बाद से बहुत टेस्टी बना था। हल्का सा इसको ढक दूँगी और ढकने के बाद देखिए मैंने निकाला है तो इस तरीके से ये मसा मेरा जो सब्जी और मसाला अच्छे तरीके से पक गया। इसके बाद जो मैं vermeslli रखी थी छान करके उसको ऐड कर दूँगी, अच्छे से मिक्स करूँगी और इसके ऊपर एक नींबू अच्छे से निचोड़ दूँगी। तो नींबू निचोड़ने के बाद ये बहुत टेस्टी लगता है और इसमें मूंगफली और भी जो भी सब्जी आपके पास अवेलेबल है आप उसको इसमें ऐड कर दीजिए।
तो यकीन मानिए बहुत टेस्टी बनता है। और इसको बहुत ज़्यादा अच्छे से और स्वाद देना है तो इसकी सब्ज़ी में आप थोड़ा सा खाने वाला विनेगर डाल दें, जो कि आप नूडल्स में डालते हैं, तो इसका जो टेस्ट है वो दोगुना हो जाएगा। मैं नहीं डाली हूँ फिर भी बहुत टेस्टी बना है, लेकिन एक दिन मैं विनेगर डाली थी तो वो भी बहुत अच्छा लगा था। तो देखिए हमारा जो Vermeslli है बन के रेडी है। कैसा लगा आप कमेंट करके बताइएगा और अपने घर में फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर भी कर सकते हैं और एक बार बना करके देखिएगा, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही Tasty Breakfast है। तो I hope friends आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी कर सकते हैं। और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलती हूँ मैं नई वीडियो नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.